विद्या बिना मति गई, मति बिना नीति गई, नीति बिना गति गई, गति बिना वित्त गया, वित्त बिना शूद्र गए। इतने अनर्थ एक अविद्या ने किए। दोस्तों, ये कविता शिक्षा के जनक महात्मा ज्योतिबा फुले जी की है। ज्योतिबा के क्रांतिकारी कार्य से जुड़ी कुछ घटनाएं हम आपके साथ साझा करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ आखिरी तक इस वीडियो में। क्रांति सूर्य महात्मा ज्योतिबा फुले एक विद्रोही समाज क्रांतिकारक थे। उन्होंने अपने कार्यकाल में अस्पृश्यता निवारण और शिक्षा के क्षेत्र में असामान्य कार्य किया है। सामाजिक असमानता पर उन्होंने अपनी किताब गुलामगिरी से प्रहार किया। शिक्षा के बारे में उनका कहना था कि दलित, अस्पृश्य और महिलाओं के लिए शिक्षा का मार्ग अगर खुला कर दिया जाता है तो वे सामाजिक असमानता पर रचा हुआ पाखंड समझ पाएंगे और खुद को मानसिक गुलामगिरी से मुक्त कर पाएंगे। उन्होंने अठारह में गर्भवती विधवाओं की विडंबना ना हो इसलिए निवारा गृह अपने ही घर में शुरू किया। अनाथ व नवजात बच्चों का पालन पोषण भी ज्योतिराव और उनकी पत्नी वहाँ करती थी। उन्होंने 1 जनवरी 1848 को अपनी पत्नी Savitribai Phule के संग लड़कियों के लिए पहले स्कूल की स्थापना की। इसके साथ ही उन्होंने अपने वाड़े में स्थित कुआं अस्पृश्यों के लिए खुला कर दिया। इसके लिए उनको प्रस्थापित उच्चवर्णियों द्वारा बहुत छला गया और उनका अपमान भी उन्होंने किया। भारतीय इतिहास में ज्योतिबा फुले पहले ऐसे सामाजिक क्रांतिकारक थे जिन्होंने स्त्रियों और शूद्रों के लिए शिक्षा के द्वार खुले कर दिए थे। ये कार्य उन्होंने अठारह में अपने हाथ में लिया था। ये बताने का कारण यह है कि उस समय न्यायमूर्ति रानडे केवल चौदह साल के थे जब ज्योतिराव फुले ने इन सामाजिक कार्यों को हाथ में लिया था। सामाजिक सुधारणावादी गोपाल गणेश आगरकर और महिलाओं के विद्यापीठ के संस्थापक धोंडो केशव कर्वे, इन जैसे स्त्रियों की उन्नति के लिए काम करने वाले समाज सुधारकों का तब जन्म भी नहीं हुआ था। महात्मा ज्योतिबा फुले छत्रपति शिवाजी महाराज से बहुत प्रभावित थे। Mahatma Phule का कहना था कि बहुजन समाज की मूवमेंट को एक आदर्श व्यक्ति महत्व की ज़रूरत है जिसकी विचारधारा पर ये समाज चल सके। जब इस भारत भूमि को छत्रपति की स्वराज्य प्रेरणा की ज़रूरत थी, तब भारत और Maharashtra शिवाजी नाम के इनकलाब को भूल चुका था। तब ज्योतिबा फुले ने रायगढ़ पर भग्ना अवस्था में पड़ी हुई शिव समाधि को दुनिया के सामने लाया। शिव भक्तों पर ज्योतिबा फुले का ये बहुत बड़ा उपकार ही कहा जाएगा। नहीं तो शिवराय की प्रेरणा लेकर इनकलाब का आगाज करने वाले भगत सिंह जैसे नौजवान आज भारत में ना होते। ज्योतिबा ने अठारह में शिव जन्मोत्सव यानी कि शिव जयंती मनाने की नींव समाज में रखी।
वे अपने पोवाड़े में से शिवाजी महाराज का समाज के प्रति जो दृष्टिकोण था वो समाज के सामने रखा करते थे। ज्योतिबा ने शिवाजी महाराज के लिए पहला पवाड़ा जो लिखा था वो था कुळवाडी भूषण पवाडा गातो भोसल्यांचा छत्रपती शिवाजींचा, लंगोट्यास देई जाणवी पोशिंदा कुणब्यांचा, काळ तो असे यवनांचा, शिवाजीचा पिता शहाजी पुत्र मालोजीचा, असे तो डौल जहागिरीचा। ये पहला पवाड़ा ज्योतिबा ने लिखा था, जो एक ऐतिहासिक दस्तावेज में संग्रहित है, जिससे कि पता चलता है शिवराय अपने स्वराज्य में सभी जाति धर्मों को एक समान रखा करते थे, ना कोई शूद्र ना कोई उच्चवर्णीय। पर अफसोस की बात यह है दोस्तों, उस वक्त के केसरी वृत्तपत्र में इस बात की खबर तक ना ली गई। दीनबंधु में इस बात पर लेख प्रकाशित हुआ था। महात्मा ज्योतिबा फुले को बाबा साहब ने अपना गुरु माना था। बाबा साहब ने महात्मा ज्योतिबा के विचारों को अपने जीवन में उतारकर उनका कार्य आगे बढ़ाया। आज़ादी के 75 साल बाद भी सरकार ने फुले दाम्पत्य के क्रांतिकारक काम की दखल ना ली। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है। फिर भी Mahatma Phule और उनका कार्य किसी मानांकन का मोहताज नहीं, क्योंकि जैसा कार्य jyotiba phule ने इस भारतवर्ष के लिए किया है, उस मायने में वह इस भारत भूमि के सच्चे रत्न हैं। ऐसे इस क्रांति सूर्य को और क्रांति ज्वाला को हमारा शत शत प्रणाम। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए।